स्वागत है आपका हमारे चैनल हिंदी क्रंथ में दोस्तों हमारे चैनल पर ही आपको मिलेगा अपने सपने का एक दम सही अर्थ क्योंकि हमारी पूरी टीम दिन रात कड़ी महनत से 30 से अधिक किताबों का ध्यन करती है ताकि आपके पास बिलकुल सही और सटीक जनकारी पहुँच सके ये देखिए उन सभी किताबों का भंडार जिनसे हम आपके सामने पूरे प्रूफ और विशलेशन के साथ सही और सटीक जनकारी लेकर आते हैं दोस्तों दुनिया में हर कोई सपना देखता है यार हम कई बार इन सपनों का मजाग भी उड़ा देते हैं लेकिन इन सपनों के पीछे हर बार कोई ना कोई संदेश जरूर छुपा हुगा होता है पर यार लोगों को नहीं पता कि बुरे सपने आने पर या अच्छे सपने आने पर क्या करें बुरे सपने ना आए उसके लिए क्या करें और ऐसी ही और भी जनकारी के लिए आप हमारे चैनल में दी गई प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं और भाई साब क्रपया करके ऐसे चैनल से साउधान रहें जो व्यूज के चक्कर में गलत जानकारी दे रहे हैं और अगर आपको कोई विशेश सपना आता है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं जिससे हम उस सपने पर रिसर्च करके उसका वीड से बताते हैं वैसे तो गधा समाज में कड़ी मेहनत और अत्याधिक जिद का प्रतीक है इसके अलावा गधे को मूर्खता से भी जोड़ा जाता है सपने में गधे को देखने के लिए आपको कई परिशानिया मिलेंगी आपको जरूरत का सामान प्राप करने में भी देदी ह इसी कारण गधे को सपने में देखना कभी भी अच्छा नहीं माना गया है अगर कोई व्यक्ती केवल एक खड़े हुए गधे को सपने में देखता है तो उसका अर्थ ये है कि उसे अपने जीवन में सफल होने के लिए अभी बहुत महनत करनी है पर यदि कोई व्यक्ती अपने घर में एक गधा देखता है तो इसका अर्थ ये होता है कि उस व्यक्ती को पुष्टैनी विरासत मिलने वाली है अब बात करते हैं कि अगर कोई व्यक्ती अपने सपने में गधे पर सवारी करते हुए अपने आपको देखता है तो उसका अर्थ क्या होता है वो व्य प्रकेश में किसी ऐसे स्थान पर फस जाएगा जहां से निकलने के लिए उसे किसी भी प्रकार की सहायता नहीं मिल पाएगी पर अगर व्यक्ति सपने में दूसरों को गधे की सवारी करते हुए देखता है तो इसका अर्थ है कि उसे जीवन में छोटी से छोटी चीज़ को प पहलाई जाएगी जिससे आपका मान सम्मान कम हो जाएगा यदि कोई व्यक्ति महिला को गधे की सवारी करते हुए देखता है तो इसका अर्थ ये होता है कि उस व्यक्ति के जीवन को एक दुष्ट महिला अपने कंट्रोल में ले लेगी अगर व्यक्ति बच्चों को गधो की सवारी करते हुए अपने सपने में देखता है तो इसका अर्थ ये होता है कि उस व्यक्ति के बच्चे उसकी आग्या का अनुसरन करेंगे पर अगर व्यक्ति स्वयं गधे को चला रहा हो तो इस सपने का अर्थ ये होता है कि व्यक्ति के सभी दुष्मन एक हो चुके हैं और वे सभी मिलकर आपके खिलाफ काम करने वाले हैं और अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को गधे को चलाते हुए देखता है तो इसका अर्थ है वो व्यक्ति किसी मतलवी और लालची व्यक्ति के प्रेम संबंद में या तो फस चुका है या फसने वाला है गधे को रेंकता हुआ देखे तो इसका अर्थ क्या होता है चलिए जानते हैं अगर कोई गधा व्यक्ति के स्वयम के चहरे पर रेंकता हुआ दिखाई देता है तो इसका अर्थ है कि वो व्यक्ति समाज में सारवजनिक रूप से अपमानित होने वाला है ऐसे व्यक्ति को पूर वोटकर सूर्य को अर्थे देना चाहिए अगर गधे के रेखने की आवाज किसी दूर दरास के स्थान से आती हुई सुनाई दे तो इसका अर्थ यह हुआ कि उस व्यक्ति के किसी खरीबी व्यक्ति की मृत्यू होगी और उस मृत्यू के बाद उसे धन प्राप्त होगा परन्तु यदि सपने में गधा बिना किसी बात के रेख रहा है तो यही अच्छा सपना माना जाता है इस सपने का अर्थ है कि सपना देखने वाले व्यक्ति की कीर्थी बहुत जल्द फैलने वाली है पर अगर गधा सपने में लात मारता है तो इसका अर्थ यह होता है कि व वैद संबंद बनाने वाला है जिसके कारण उसका पूरा परिवार तहस नहस हो जाएगा ऐसे व्यक्ति को ऐसा सपना देखने पर अपने पार्टनर को अपने जीवन में घटने वाली सभी बातें खुल कर बतानी चाहिए ताकि परिवार विखरने से बचाया जा सके अगर व् व्यक्ति मरे हुए गधे का सपना देखता है तो इसका अर्थ यह होता है कि व्यक्ति अपने जीवन में महत्वपूर्ण कारियों को पूरा नहीं कर पाएगा अगर व्यक्ति गधे को खरीदने का सपना देखता है तो अगर व्यक्ति व्यपारी है तो उसका व्यपार अगर व्यक्ति सामाजिक कारे करता है तो उसका समाज में प्रभाव बढ़ेगा और अगर सपना देखने वाले व्यक्ति की जल्द ही शादी होने वाली है तो उसे वफादार पार्टनर मिलेगा पर अगर कोई व्यक्ति बिल्कुल सफेद गधे को सपने में खड़ा हुआ दे देखती है तो इसका अर्थ ये होता है कि उसके घर का बंडार जल्द ही बढ़ने वाला है पर अगर कोई व्यक्ति के सपने में कोई गधा उस व्यक्ति का पीछा करता है और व्यक्ति उससे डरता है तो इसका सीधा अर्थ ये है कि व्यक्ति जल्द ही घोटालों में फसने वाला है पर अगर कोई व्यक्ति गधे को बोजा ढोता हुआ देखता है तो इसका अर्थ ये हुआ कि उस व्यक्ति को धैरे और परिश्रम के बाद भी पूरी तरह सफलता नहीं मिल पाईगी अगर व्यक्ति खड़े हुए गधे पर सामान लदा हुआ देखता है तो इसका अर लग लगाना चाहिए अगर आपको अभी तक आये हुए सपनों में से कुछ अलग सपना आया है या सपनों के बारे में आपके पास कोई प्रश्न है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं हम आपके सपने पर पूरे अध्यान और विश्लेशन के तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी साथ इस वीडियो को जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि लोगों तक सही जानकारी पहुंच सके धन्यवाद